सेलो डालियां का आज़ का एपिसोड बहुत ही इमोशनल होने वाला है इतना इमोशनल होगा कि आपकी आखों में आसू आ जाएंगे अमरिक को गोली लगती है और यहां पुलिस अंगत को पकड़ अपने साथ लेके चली जाती है अंगत को गोली लगने के बाद फते तेजो और जैस्मीन ये तीनो बहुत रोने लगते हैं लेकिन तेजो तुरंट एम्बूलेंस बुलाती है एम्बूलेंस पर फते अंगत और जैस्मीन तीनो होते हैं लेकिन यहां पर तेजो अपने कदम रोक लेती है वो एम्बूलेंस में नहीं बैठती है आपको बता से चले कि ह आस्पिटल पहुचते हैं ये तीनों जहां पर बहुत ही स्थिती गंभीर है अमरिक की अमरिक का उपरेशन हो रहा है और डॉक्टर ने कह दिया है कि इस्थिती बहुत ही नाजुक है ऐसे में बहुत रो रहे हैं फते और जैस्मीन अचानक से फते को ये धियान में आता है कि तेजो कहां है वो तेजो को फोन लगाता है तेजो का फोन स्विच ओफ है ऐसे में जैस्मीन कहती है कि हो सकता है तेजो पेपर वक कर रही हो पुलिस के साथ ऐसे मैं आपको बताते चले कि इंडिया से ममी का फोन आता है फते की ममी का फोन आता है जो बहुत खुश वो फोन नहीं ले रहा है आपको बता दे कि फते बहुत रोने लगता है यहां पर फते की मा कहती है कि तुम लोग जो हो आओगे ना तो बहुत अच्छे से वेलकम होगा और हाँ अमरिक को अपने साथ लेकर आना कहीं जैस्मिन उसे वही न रोक ले यह बात भले हसकर कह रही ह अमरिक की मा लेकिन यहां पर फते रो रहा है जहां जैस्मिन भी इसा बाते सुन रही है यहां पर वादा लेती है कहती है कि वादा करो फते कि तुम सब को लेकर मेरे बेटे को लेकर जैस्मिन को लेकर टेजो को लेकर सब को लेकर वापस लोटोगे यहां पर वादा मांगत है, दॉक्टर ने कह दिया है, कि वह नहीं बच पाएंगे, यहां पर जाता है तो अमरिक से कहता है कि तू बिल्कुल ठीक होrites यूखने कहा है यहां पर अमरिक कहता हूं मुझे मालूम है कि मैं बच नहीं पाऊंगा मैं इंडिया वापस नहीं जा पाऊंगा लेकिन वीरे तू सबको लेकर इंडिया जाएगा तेजो जी को भी साथ लेकर जाएगा सबका ख्याल रखेगा मम्मी का पापा का बेहन का सबका ख्याल तू रखेगा और मेरी जैसमीन का भी ख्याल रखेगा तेजो जी के साथ जितनी भी गलत फैमिया उसे दूर करना आपको बताते चले कि अपने भाई के ही कंधे पर दम तोड़ देता है अमरिक अब देखना ये है कि अब आके कौन से नए मोड दिखाये जाते हैं फिलाल के लिए बस इतना ही मनीशा सेना के रिपोर्ट वेब्टरिंटरी नियूज